Hi everyone, this is Pawan Sharma. Nifty को एनालाइज करते हैं कल के लिए। कुछ टाइम पहले जब Nifty ने लाइफ टाइम हाई बनाया था और हमारे पिच फॉक के जो एक ग्रीन लाइन इसको टच किया था, तब से लेके अब तक हम Nifty में बियरिश हैं। अचानक अभी दो दिन पहले हम ये तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि मार्केट इतना तेजी के साथ गिरेगा, बट जैसे ही ये खबर आया ईरान वाला कि ईरान ने इसराइल पर अटैक कर दिया है, तो जब भी जियोपॉलिटिकल टेंशन रहेगी, जब भी कोई ऐसी नेगेटिव न्यूज़ रहेगी, डेफिनेटली ग्लोबल मार्केट रिएक्ट करती करती है। अब अचानक लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि लड़ाई हो गई है, वॉर हो गई है, तो मार्केट क्रैश कर जाएगा। ये सेम सिचुएशन अगर कोविड से पहले हुआ होता तो डेफिनेटली मैं भी बोलता कि यार मार्केट क्रैश करने वाली है, आठ दस परसेंट फॉल करेगी। बट अब वो हमारा जो टाइम है वो चेंज हो गया है। अब थोड़ा सा रिटेल ट्रेडर्स और हमारे डीआई थोड़ा सा स्ट्रांग हो गए हैं। पहले हम ज़्यादा रिलाई करते थे एफ आई आई के ऊपर, बट एफ आई आई लगातार आउटफ्लो भी अगर कर रहा है हमारे मार्केट से तो भी मार्केट को इतना इंपैक्ट नहीं कर रहा। अगर आज की बात करें तो एफ आई आई ने आज 15,000 करोड़ का आ, सेल किया है और डी आई की बात करें तो डी आई ने ऑलमोस्ट थर्टीन twelve thousand nine one four का है, बट ऑलमोस्ट 13,000 करोड़ का बाय किया है। तो देखिए इतनी सेलिंग के बाद भी मार्केट ने सिर्फ दो परसेंट का फॉल दिखाया, वो भी तब जब मार्केट ओवरबॉट था, जियोपॉलिटिकल टेंशन है, क्रूड ऑयल के प्राइस बढ़ गए हैं, हमारे लॉन्ग शॉर्ट रेशियो, मतलब हर चीज़ इस टाइम पे इंडिकेट कर रहा था दैट कहीं ना कहीं थोड़ा सा करेक्शन आएगा। और इसको लेकर हम ऑलरेडी डिस्कस कर भी चुके हैं वीकेंड पे। वीकेंड से हम थोड़ा सा बियरिश हैं और आज देखिए मार्केट ने दो परसेंट का फॉल किया। फॉल करने के बाद में ये जो आपने यहाँ पे तीन मैंने आप इंडिकेटर लगा रखे हैं, पहला इंडिकेटर तो हमारे पास पिच फॉक है, तो पिच फॉक अभी थोड़ा सा ये हमारे पास में रेजिस्टेंस बन गया है और as per the pitchfork it can fall up till twenty four eight hundred तक। तो हमारा जो इमीडिएट पिच फॉक का जो नेक्स्ट सपोर्ट आएगा वो ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड तक जाएगा। और अगर आप ये लाइन देखेंगे तो ये लाइन है forty E M A, forty E M A पे देखिएगा आज की क्लोजिंग ऑलमोस्ट, मतलब जो उस पर लो बनाया था उसी को टच करके थोड़ा बहुत क्लोजिंग वहीं के आसपास रहा है। और अगर आप फिफ्टी ई एम ए की बात करेंगे तो फिफ्टी ई एम ए प्लेस किया गया है ट्वेंटी फाइव वन हंड्रेड पर। तो रिट्रेसमेंट बेसिस पे हम क्या बात कर रहे थे कि हमारा पहला टारगेट रहेगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड का, और अगर वो होल्ड नहीं कर पाया तो हमारा सेकंड टारगेट निकल के आएगा दैट इज 25,100। और अगर आप यहाँ पर देखेंगे हमारा ये जो फिबोनाची मैंने प्लॉट किया देखिए उसमें 25,100 का ही लेवल आपके पास में अगला सपोर्ट अवेलेबल है। बट अब हुआ क्या है, अब जब मैं चेक कर रहा था कि मार्केट क्लोज होने के बाद में, तो मैंने नोटिस किया कि मार्केट में कहीं ना कहीं शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली है। मतलब Nifty में थोड़ा सा शॉर्ट कवरिंग देखने को मिला है। लास्ट के वन आवर में Nifty में लॉन्ग बिल्डअप भी देखा है। इससे ये पता चलता है कि मार्केट थोड़ा सा रिएक्ट करेगी, थोड़ा सा राइज कर सकती है कल। तो हमारा आउटलुक कल के लिए राइज की तरफ ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कहूंगा कि मार्केट फर्दर फॉल नहीं करेगी, अचानक एक और मिसाइल की इधर से उधर दाग दिया गया तो मार्केट फिर से रिएक्ट करेगा। बट अगर कोई भी चेंज नहीं आता है कोई, और हमारा ग्लोबल मार्केट की अगर बात करें, अगर मैं आपको यहाँ पर गिफ्ट Nifty भी दिखाता हूँ, तो गिफ्ट Nifty देखिएगा, गिफ्ट Nifty थोड़ा सा पॉजिटिव में ट्रेड कर रहा है, हल्का सा देखिए यहाँ पर ये। और अगर आप, लेकिन हाँ, जो हमारा यूएस का मार्केट है, यूएस का मार्केट 180 पॉइंट नेगेटिव में ट्रेड कर रहा है, जो फ्यूचर है अभी ओपन नहीं हुआ है। और अगर हम बात करें इसकी which is our GIFT Nifty, तो गिफ्ट Nifty भी ऑलमोस्ट फ्लैट ट्रेड कर रहा है। तो ये भी वेट करेगा कि हमारा यूएस का मार्केट कैसे रिएक्ट करेगा। तो एज पर दी ओआई हमें लग रहा है कि मार्केट थोड़ा सा बाउंस बैक कर सकती है, but looking at the global factors हमें प्रिपेयर अपने आप को करना चाहिए कि फर्दर फॉल भी कर सकती है। तो कैसे होगा, सबसे पहले समझिएगा कि हमारे पास इमीडिएट सपोर्ट कहाँ निकल के आ रहा है। तो आज हमारे पास में क्या है, 25 200 से लेके 220 का हमारे पास सपोर्ट रहेगा, और अगर राइज करता है तो 25 280 का हमारे पास 300 तक रेसिस्टेंस रहेगा। ये अगर ब्रेक करेगा तो जैसे अभी हमने चेक किया रिट्रेसमेंट के बेसिस पे और हमारा 50 मूविंग एवरेज वो आराम से 25 100 को टच करेगा। तो आप क्या करेंगे, अभी तो आज का हमारा एक्सपायरी चला गया है, तो जो भी ट्रेड लेंगे अब नेक्स्ट एक्सपायरी का जाएगा, तो उसमें आप 300 पॉइंट का मतलब माइनस थ्री हंड्रेड और नीचे जाइएगा। तो अगर आप ट्वेंटी फाइव टू हंड्रेड का पुट बाय करेंगे, एट द मनी ही बाय करना है या in the money, out of money नहीं करना। और फिर आप twenty five, twenty four nine hundred का पुट सेल करेंगे, और अगर ये और नीचे गिरेगा तो आराम से आई थिंक ये ट्वेंटी फाइव जीरो फिफ्टी के टारगेट को टच कर सकता है, और थोड़ा सा और नीचे स्लाइड करेगा तो हो सकता है, क्योंकि इस टाइम पे मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल है, तो आराम से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टच हो जाएगा in Nifty. In case bounce back करता है तो बाउंस बैक में ये वो लेवल है जहां से बाउंस बैक कर सकता है और राइज करना शुरू करेगा। पहला टारगेट रहेगा ट्वेंटी फाइव फोर हंड्रेड का और सेकंड टारगेट हमारे पास फोर फिफ्टी का निकल के आएगा। इन केस ऐसा होता है, यहाँ पर देखिए सेल ऑन राइज का एक कंडीशन ये है कि आप क्या करेंगे सेल ऑन राइज में, जैसे अगर आप चेक करते हैं Nifty को तो यहाँ पर देखिएगा ये थोड़ा सा आपके पास पॉइंट आएगा समथिंग लाइक दैट, ये ऊपर जाता है और थोड़ी देर यहाँ ट्रेड करता है और एक काइंड ऑफ रेक्टेंगल पैटर्न बनाता है, मतलब ऊपर जाने के बाद रेक्टेंगल पैटर्न बनाए और फिर गिरना शुरू करे और इन्हीं लेवल के आसपास आपको देखने मिले तो आप सेल ऑन राइज कर सकते हैं। सेम यहाँ पर आपका 300 पॉइंट का ऊपर जाकर अपना कॉल सेल कीजिएगा और अगर ये होगा तो पहला टारगेट आपका 200 और 150 से लेके 100 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा Nifty के अंदर। हमारा अगला इंडेक्स रहेगा bank Nifty. Just like Nifty, bank Nifty में भी लास्ट के वन आवर में शॉर्ट कवरिंग और लॉन्ग बिल्डअप देखा है। लॉन्ग बिल्डअप का मतलब है कि लोग या ट्रेडर बाय कर रहे हैं कॉल ऑप्शंस को या फिर पुट राइटिंग कर रहे हैं, और ये हमें दिख भी रहा है यहाँ पर। देखिएगा हमने कल ये पिच फॉक बनाया तो पिच फॉक वाला वीडियो नहीं देखा तो जरूर देखिएगा। ये ऑलमोस्ट अपने सपोर्ट लेवल पे है। तो पहले हम क्या करते हैं, अपने लेवल्स को मार्क कर लेते हैं। राइजिंग साइड के लिए तो मैं डेफिनेटली 52,000 के ऊपर ही कोई ट्रेड लेना पसंद करूंगा। इसके ऊपर जाता है तो हम क्या करेंगे, अपना कॉल बाय करेंगे। 52,400 का हमारा कॉल सेल हो जाएगा। 200, 350 से लेके 400 का हमारा राइजिंग साइड में टारगेट रहेगा। इन केस इस लेवल को होल्ड नहीं कर पाता, ऊपर जाने के बाद नीचे गिरना शुरू कर देगा, तो यही लेवल आपका सेल ऑन राइज बनेगा। 51,800 और 600 के टारगेट रहेंगे और आपके फॉलिंग साइड में जो I think fifty one six hundred का आप अपना पुट सेल कर सकते हैं। और इनकेस ये फ्लैट ओपनिंग करता है तो फ्लैट ओपनिंग में देखिएगा ये जो लेवल निकल के आ रहा है, this is coming around fifty one seven fifty का लेवल। ये ब्रेक होगा तो आपका पुट बाय बनेगा, 400 पॉइंट नीचे आके अपना पुट सेल कीजिएगा। पहला टारगेट इसमें रहेगा आपका 51,500 का और सेकंड टारगेट रहेगा 350 का। तो ये आउटलुक रहेगा हमारा बैंक Nifty के लिए। हमारा अगला इंडेक्स रहेगा मिड कैप Nifty. Nifty और बैंक Nifty में थोड़ा सा कहीं ना कहीं 15 मिनट टाइम फ्रेम पर लॉन्ग अनवाइंडिंग भी देखने को मिल रहा है, बट मिड कैप में कहीं भी लॉन्ग अनवाइंडिंग नहीं है। दो ही चीजें हैं, शॉर्ट कवरिंग है और लॉन्ग बिल्डअप है। यहां पर देखिएगा उसने अपने उसी लेवल को जहां पर हमने सपोर्ट मार्क किया हुआ था 13,000 का, वहीं से बाउंस बैक किया। राइजिंग साइड के लिए आप क्या करेंगे, 13060 के ऊपर जाकर अपना कॉल बाय कीजिएगा और 250 पॉइंट ऊपर जाकर अपना कॉल सेल कीजिएगा। पहला टारगेट इसमें आपका रहेगा 150 का और सेकंड टारगेट निकल के आएगा 200 का। मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल है तो अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड कीजिएगा। और अगर फॉल करता है तो फॉल करने के बाद तो देखिए अब तो 13,000 ही हमारे पास में एक इंपॉर्टेंट क्रूशियल सपोर्ट है। तो आप क्या करते हैं, 12,980 के नीचे जाने के बाद इसको अपना पुट बाय कीजिएगा। पुट बाय यहाँ पर हम बाय ऑन डीप या सेल ऑन राइज नहीं करेंगे। रीजन बीइंग यहाँ पर लॉन्ग अनवाइंडिंग ज़्यादा नजर आ रही है और सॉरी लॉन्ग बिल्डअप ज़्यादा नजर आ रहा है, लॉन्ग अनवाइंडिंग तो है ही नहीं। इनकेस ऐसा होता है कि मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाके वापस नीचे गिर गई तो नुकसान हो जाएगा, तो बेटर है will stick to our levels. और फॉलिंग साइड में 900 और 850 के टारगेट के लिए आप अपना पुट बाय कर सकते हैं और स्टॉप लॉस रखेगा 250 पॉइंट नीचे इन मिड कैप Nifty. चलिए अब कुछ स्टॉक्स के चार्ट्स को भी स्टडी कर लेते हैं। हमारा पहला पिक रहेगा हिंडाल्को। हिंडाल्को में पैटर्न देखिएगा और गाइस यहाँ पर जो भी हम लेवल डिस्कस कर रहे हैं बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं, कोई भी ट्रेड अगर आप लेते हैं एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को सलाह कीजिएगा। अगर आप नोटिस करेंगे हर बार इसी लेवल पे आके हिट कर रहा है, राइज कर रहा है और इसी लेवल को हिट करके वहीं होल्ड कर ले रहा है, विच मीन्स ये सपोर्ट है हमारे लिए। इस टाइम पे अगर आप 744 से लेके 740 का वो लेवल है जहां पर सपोर्ट अवेलेबल है, ये गया तो पहला टारगेट आपका रहेगा 733 का और सेकंड टारगेट देखिए आपका यहाँ निकल के आएगा विच इज 728। यहाँ पर 5 पॉइंट का अपना स्टॉप लॉस लीजिएगा और अगर ये यहीं से बाउंस बैक करता है तो आप एक काम कीजिएगा, ट्रेंड लाइन प्लॉट कीजिएगा कुछ ऐसे, और ये अगर ब्रेक करके 750 के ऊपर चला जाता है और यहाँ होल्ड कर लेता है तो 757 और 64 के टारगेट के लिए with stop loss of 5 point आप अपना बाय भी इनिशिएट कर सकते हैं हिंडाल्को के अंदर। हमारा अगला पिक रहेगा ग्रैन्यूल्स। ग्रैन्यूल्स में देखिएगा पहले हाफ एन आवर में जितना भी मूवमेंट लेना था एक ही बार में राइज किया, उसके बाद में टिक टिक करके इसी जैसे अभी हमने हिंडाल्को में देखा यहीं पर आकर हिट किया है। यहां से बाउंस बैक करेगा तो हमारे लिए एक बाय आएगा और फॉल करेगा तो हमारे लिए सेल बनेगा। करंट क्लोजिंग 95 की है तो 600 के ऊपर जाने के बाद बाय कीजिएगा 0612 के टारगेट के लिए 5 पॉइंट का अपना स्टॉप लॉस रखेगा। इन केस नीचे गिरता है तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर 590 पे आके रुका हुआ है तो 590 के ब्रेक होने के बाद आपका सेल बनेगा तो 84 और 78 के टारगेट के लिए with stop loss of 5 point आप अपना ग्रैन्यूल्स में सेल भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए बार बार हिट करने का मतलब है दोनों स्टॉक्स के अंदर कि ये अपने सपोर्ट लेवल को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, तो पहला आउटलुक रहेगा सेल की तरफ। हमारा थर्ड पिक रहेगा इंडियन होटल। इंडियन होटल में देखिएगा पहले तो एक क्या करते हैं, एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ भी हमारे पास कहीं ना कहीं सेम कॉन्सेप्ट है हमारे सपोर्ट लेवल को हिट करने वाला। और उसके बाद में आप क्या करेंगे, एक चैनल प्लॉट कर दीजिएगा जितने भी रिसेंट हाइज उनको कनेक्ट करते हुए और हमारे रिसेंट लोज को। तो अगर आप नोटिस करेंगे तो ये हमारे पास सपोर्ट है, तो सपोर्ट हमारे पास में करंट क्लोजिंग है 674 का, सपोर्ट हमारे पास में है 670 का, और ऊपर की तरफ अगर आप चेक करेंगे इसको तो ये हमारे पास समवेयर क्लोज टू 678 के आसपास आपको ये चैनल ब्रेकआउट नजर आएगा। फॉल करता है तो 664 एंड 658 के टारगेट के लिए स्टॉप स्टॉप लॉस रखेगा 5 पॉइंट का, आप अपना आ, सेल कर सकते हैं। और ये अगर चैनल को ब्रेक करके होल्ड कर लेता है तो ये फिर ऊपर भागेगा और ऊपर जाते वक्त आप क्या कर सकते हैं, 684 और 690 के टारगेट के लिए आप अपना बाय इनिशिएट कर सकते हैं। तो गाइस ये रहेगी हमारी कल के एनालिसिस। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then take care, have a nice day, bye.